प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आज की कक्षा में, जो है क्लास दसवीं का अध्याय नंबर चार, औद्योगिकरण का युग। इस अध्याय को हमने दो भागों में बांटा है, भाग एक और भाग दो। आज का महत्वपूर्ण विषय है प्रोटो औद्योगिकरण और औद्योगिकरण। इंग्लैंड में औद्योगिकरण के क्या कारण थे, क्यों हुआ वहाँ पर औद्योगिकरण सबसे पहले, उसके बाद उन नई खोजों के बारे में हम बात करेंगे जिसने औद्योगिकरण में मदद की, और यह भी देखेंगे कि औद्योगिकरण की गति क्या थी। साथ ही हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि श्रमिकों, महिलाओं और बच्चों पर औद्योगिकरण का क्या प्रभाव पड़ा। साथ ही मैं आपको ये बताता चलूं कि आज की कक्षा के बाद जो अधिगम परिणाम होंगे वो क्या होंगे। तो सबसे पहली बात, शिक्षार्थी प्रोटो औद्योगिकरण और औद्योगिकीकरण के बीच अंतर स्पष्ट कर सकेंगे। साथ ही औद्योगिकरण के कारणों का वर्णन कर सकेंगे, इंग्लैंड में औद्योगिक विकास की गति का आकलन कर सकेंगे और श्रमिकों पर औद्योगिकरण के प्रभाव के विश्लेषण को कर सकेंगे। तो समझने की कोशिश करते हैं कि प्रोटो औद्योगिकरण या आद्य औद्योगिकरण क्या था। देखिए बच्चों, इंग्लैंड में और यूरोप में कारखानों के शुरू होने से पहले ही अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए बड़े पैमाने पर औद्योगिक उत्पादन होता था। लेकिन खास बात यह थी कि ये जो उत्पादन था यह कारखानों पर आधारित नहीं था। तो ये जो चरण था औद्योगिकरण का, उसी को हम प्रोटो औद्योगिकरण कहते हैं। जैसे हस्तशिल्प का उत्पादन या फिर खाद्य प्रसंस्करण का उत्पादन। प्रोटो औद्योगिकरण के युग में भी व्यापारी लोग शहरों में व्यापार तो करना चाहते थे, लेकिन समस्या ये थी कि वहाँ पर व्यापार करने में उनको दिक्कतें आ रही थी, इसलिए उन्होंने गाँव का रुख किया। तो समझने की ये कोशिश करते हैं हम लोग कि व्यापारी लोग व्यापार के उत्पादन के हेतु गाँव क्यों जाने लगे। देखिए, ये वो समय था जब उपनिवेशों का लगातार अधिग्रहण हो रहा था, साथ ही विश्व व्यापार बढ़ रहा था और वस्तुओं के मांग में वृद्धि हो रही थी। लेकिन ब्रिटेन के शहरों में एक खास बात यह थी कि शहरी शिल्प और व्यापार पर श्रेणी, जिसे अंग्रेजी में गिल्ड कहते हैं, उनका उत्पादन पर पूर्ण नियंत्रण था। साथ ही वहाँ के जो शासक होते थे उन्होंने भी व्यापार करने के लिए विशिष्ट गिल्डों को ही एकाधिकार प्रदान कर रखा था। इससे क्या होता था कि नए व्यापारियों को शहरों में काम करने का अवसर नहीं मिल पाता था, इसलिए उन्होंने गाँव की तरफ जाना शुरू कर दिया।
लेकिन इससे भी महत्वपूर्ण बात यह उठता है कि ठीक है, व्यापारी गाँव की तरफ आए, लेकिन गाँव के किसान और कारीगर, उन्होंने किस लिए इन व्यापारियों के लिए काम करना शुरू कर दिया, वो इस काम के लिए क्यों सहमत हुए? तो इसके कई कारण थे। सबसे पहली बात ये थी कि खुले खेत गायब हो रहे थे और जो सार्वजनिक जमीनें थीं वो घेरी जा रही थीं। और पहले क्या होता था कि किसान यहाँ से जलाऊ लकड़ी, जामुन, सब्जियाँ, घास, पुआल इत्यादि इकट्ठा कर लेते थे, लेकिन अब चूँकि खेत गायब हो रहे थे और सार्वजनिक जमीनें घेरी जा रही थीं, तो किसानों के लिए ये चीज़ें वहाँ से ले पाना संभव नहीं हो पा रहा था। अब जब वो व्यापारियों के लिए काम करने को तैयार हुए तो इसका एक फायदा ये भी हुआ कि उनके पास आय का एक वैकल्पिक स्रोत आ गया। इस कारण से उनकी आय में भी वृद्धि हुई। साथ ही उनको अब शहर नहीं जाना पड़ता था, वो गाँव में रहते हुए उनके पास जो छोटे-छोटे भूखंड थे वहाँ भी खेती कर सकते थे और साथ ही इन व्यापारियों के लिए भी काम कर सकते थे। इसका एक और भी फायदा होता था कि अपने परिवार के सभी सदस्यों को वो इस काम में लगा सकते थे। तो इस कारण से इन किसानों ने इन व्यापारियों के लिए काम करना शुरू किया। तो ये जो बातें हमने की, ये प्रोटो औद्योगिकरण के युग की बात है। अब हम बात करते हैं औद्योगिकरण की। दोस्तों, 1780 से 1850 के बीच ब्रिटेन के उद्योग और अर्थव्यवस्था में जो परिवर्तन हुआ उसे ही औद्योगिकरण कहा जाता है। और ये संभव कैसे हुआ? ये संभव हुआ नई मशीनरी की वजह से और नई तकनीक की वजह से, नए प्रौद्योगिकी की वजह से। और इसमें एक खास बात ये थी कि ये भाप द्वारा संचालित था, जिसमें परिवहन का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान था, जैसे जहाजरानी और रेलवे, जो कि दोनों ही भाप से चलते थे। एक बहुत ही मजेदार बात आपको बताता हुआ चलता हूँ कि औद्योगिक क्रांति शब्द का इस्तेमाल सबसे पहले फ्रांस में जॉर्जेस मिशेल और जर्मनी में फ्रेडरिक एंजेल्स ने किया, लेकिन ब्रिटिश औद्योगिक विकास में होने वाले परिवर्तनों के लिए इसका प्रयोग सबसे पहले इंग्लैंड के एक महान दार्शनिक और अर्थशास्त्री अर्नोल्ड टॉयनबी ने किया। और बेसिकली उन्होंने ब्रिटेन के अंदर जो अर्थव्यवस्था में परिवर्तन हो रहा था और औद्योगिकरण का जो विकास हो रहा था, उसके लिए उन्होंने इस शब्द का प्रयोग किया था। अब हम ये समझने की कोशिश करें कि इंग्लैंड में ही सबसे पहले औद्योगिकरण क्यों हुआ, कहीं और क्यों नहीं। तो देखिए, इसके कई कारण थे। सबसे पहला कारण था वहाँ की राजनीतिक स्थिरता और एक समान कानून जो पूरे देश में लागू होता था। दूसरी बात ये थी कि उनका बाजार एकीकृत था, यानी कि ब्रिटेन के अंदर England, Scotland, state of Wales सबको मिला करके एक एकीकृत बाजार उनके पास मौजूद था। साथ ही उनकी मुद्रा भी एक एकल मुद्रा थी। कहने का मतलब ये है कि पाउंड पूरे देश में एक मुद्रा के रूप में सर्वमान्य था।
साथ ही विनिमय के माध्यम के रूप में धन का उपयोग होता था और किसी दूसरे उपाय का उपयोग नहीं होता था। सोलह सौ चौरानवे ईस्वी में जब बैंक ऑफ इंग्लैंड की स्थापना हो गई तो एक बहुत बड़ा फायदा ये हुआ कि व्यापारी और उद्योगपति यहाँ से लोन ले सकते थे और अपना व्यापार शुरू कर सकते थे या फिर कोई नए उद्योग की स्थापना कर सकते थे। साथ ही इंग्लैंड की जनसंख्या लगातार बढ़ती जा रही थी और शहरों का विकास भी हो रहा था, नए-नए आविष्कार भी हो रहे थे और उनके पास एक बहुत अच्छा परिवहन नेटवर्क था। इन सब कारणों से इंग्लैंड में ही सबसे पहले औद्योगिकरण हुआ। अब हम ये देखने की कोशिश करें कि ऐसे कौन-कौन से आविष्कार हुए जिन्होंने इस औद्योगिकरण के प्रोसेस में मदद किया। तो देखिए, सबसे पहले 1701 ईस्वी में बीज ड्रिल का आविष्कार किया गया। 1709 ईस्वी में कोक फायर्ड फर्नेस का आविष्कार हुआ और सत्रह ईस्वी में कंडेंसिंग स्टीम इंजन बना। इन चीज़ों से उद्योगों को काफ़ी मदद मिली। अगर हम विशेष तौर पर कपड़ा उद्योग की बात करें तो 1733 ईस्वी में जॉन के ने फ्लाइंग शटल का आविष्कार किया। सत्रह ईस्वी में स्पिनिंग जिनी का आविष्कार हुआ जिसे जेम्स हारग्रीव्स ने किया था, और सत्रह ईस्वी में स्पिनिंग म्यूल का आविष्कार हुआ जिसे सैमुअल क्रॉम्पटन ने बनाया था। तो दोस्तों, इतना अगर हमने अभी तक सीखा है तो इसी के आधार पर एक गतिविधि कर लेते हैं। आप यहाँ दो इमेज देख रहे हैं, दो छवियां आप देख रहे हैं। एक है औद्योगिक मैनचेस्टर का और दूसरा है लंकाशायर का एक कॉटन मिल है। इन दोनों छवियों को बहुत ध्यान से देखिए और बताइए कि क्या आप दोनों छवियों में औद्योगिकरण को दिखाने के तरीके में कोई अंतर देख सकते हैं। आप अपना विचार संक्षेप में हमें बता सकते हैं। अब हम बात करते हैं औद्योगिकरण के गति की। औद्योगिकरण हुआ लेकिन उसकी गति कैसी थी, धीमी या तेज? तो देखिए, ये जो आप स्क्रीन के ऊपर एक मैप देख रहे हैं, ये ब्रिटेन का मैप है और इसमें हमें ये पता लगता है कि कपास ब्रिटेन में 1840 के दशक तक सबसे ज़्यादा गतिशील उद्योग था, लेकिन 1840 के बाद कपास की जगह लोहा और इस्पात उद्योग प्रमुख हो गया, जैसा कि इस मानचित्र से आपको स्पष्ट होता है।
एक खास बात यह रही कि नए उद्योग तो आए, लेकिन पारंपरिक उद्योगों को वो विस्थापित नहीं कर सके। पता है क्यों? क्योंकि अब भी कुल कार्यबल का 20 प्रतिशत से भी कम औद्योगिक क्षेत्रों में लोग कार्य कर रहे थे और अभी भी 80 प्रतिशत से ज़्यादा लोग पारंपरिक उद्योगों में कार्यरत थे और अधिकांश उत्पादन घरेलू इकाइयों से ही आ रहा था। ये एक काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी जब हम औद्योगिकरण के गति की बात करते हैं। साथ ही जो गैर मशीनीकृत क्षेत्र थे, जैसे खाद्य प्रसंस्करण, मिट्टी के बर्तन बनाने का काम, कांच से सामान बनाने का काम, चमड़े का काम, फर्नीचर बनाने का काम, ये जो गैर मशीनीकृत क्षेत्र थे, इनमें भी छोटे-छोटे नवाचार किए गए और इनमें भी कुछ न कुछ इंप्रूवमेंट देखा गया। लेकिन एक खास बात ये रही थी कि ये जो तकनीकी परिवर्तन हुए वो बहुत धीरे-धीरे हुए। इसके कई कारण थे। सबसे पहला कारण तो ये था कि ये जो नई तकनीक आई वो काफ़ी महँगी थी। ये मशीनें अक्सर ख़राब हो जाती थीं और इनका मरम्मत बहुत महँगा पड़ता था, इसीलिए लोग इसको पसंद नहीं करते थे। इसका एक उदाहरण मैं आपको दूं कि जेम्स वॉट ने न्यूकोमैन के बने हुए स्टीम इंजन में सुधार किया और 1781 ईस्वी में इसको उन्होंने पेटेंट भी करवा लिया। लेकिन दोस्तों आप सोचिए, अगर इस स्टीम इंजन में खराबी आती होगी तो उसको ठीक करने में समय और साथ ही खर्च भी कितना ज़्यादा आता होगा। एक खास बात जो गति से जुड़ी हुई थी वो थी काम की मौसमी प्रकृति। एक खास मौसम में एक खास काम होता था, तो उससे जुड़े हुए जो लोग थे उनको तो रोजगार मिल जाता था, लेकिन दूसरे लोगों को रोजगार नहीं मिल पाता था। जैसे ठंड के महीने में गैस और मदिरा का काम तो खूब होता था, वैसे ही जब दिसंबर के महीने में क्रिसमस होता था तो क्रिसमस के मांग के कारण बुक बाइंडर्स का काम, प्रिंटर्स का काम, कार्ड मेकर्स का काम ये तो काफ़ी बढ़ जाता था, लेकिन दूसरे लोगों को रोजगार नहीं मिलता था। वैसे ही सर्दियों में जहाज़ों के मरम्मत का काम होता था, तो इससे रिलेटेड जो लोग होते थे उनको तो काम मिलता था, लेकिन दूसरे लोगों को बेरोजगार रहना पड़ता था। अब इसी आधार पर एक गतिविधि करके देखते हैं। ये जो आपके सामने एक ब्लैंक मानचित्र आप देख रहे हैं, एक खाली मानचित्र आप देख रहे हैं, ये यूनाइटेड किंगडम का है। और आपको क्या करना है, इस मानचित्र पर निम्नलिखित टेक्सटाइल उद्योगों के स्थानों को मार्क करना है और लेबल करना है। वो स्थान कौन-कौन से हैं? न्यूकैसल, बर्मिंघम, लंदन, नॉटिंघम और ग्लासगो। अब एक खास बात मैं आपको बताऊं कि औद्योगिकरण हुआ नई तकनीकें आईं और उद्योग आधारित उत्पादन बढ़ा भी, लेकिन ब्रिटेन में अब भी हस्तनिर्मित उत्पादों को प्राथमिकता मिल रही थी। तो इसके क्या कारण थे? तो देखिए, ब्रिटेन का जो अभिजात वर्ग था, जो पूंजीपति वर्ग था और जो उच्च मध्यम वर्ग के लोग थे, वो हाथ से बनी हुई चीजों को काफी प्राथमिकता दे रहे थे। इसका क्या कारण था? तो सबसे पहला कारण तो ये था कि जो हस्तनिर्मित उत्पाद होते थे वो परिष्कृत वर्ग का प्रतीक माना जाता था। दूसरी बात ये थी कि ये बेहतर तरीके से तैयार किए जाते थे, व्यक्तिगत रूप से निर्मित किए जाते थे, क्योंकि आप अपनी पसंद से डिजाइन बनवा सकते थे, आप अपनी पसंद का साइज और शेप दे सकते थे और साथ ही इनको बहुत ही सावधानीपूर्वक डिजाइन किया जाता था। और जहां तक मशीनों से बने हुए सामान का सवाल है तो ये माना जाता था कि ये तो कॉलोनियों में निर्यात करने के लिए हैं। इस वजह से वहां का जो अभिजात वर्ग था वो हाथ से बनी हुई चीजों को काफी पसंद करता था। अब आइए, लगातार हम औद्योगिकरण की बात कर रहे हैं तो एक जुड़ा हुआ गतिविधि करते हैं। आपको ऐसा कोई दो उदाहरण बताना है जो आधुनिक विकास और प्रगति से जुड़ा हुआ है, लेकिन वह समस्याओं का कारण भी बना है। और मैं एक क्लू आपको देता हूं यहां पे कि आप इस संदर्भ में पर्यावरण से संबंधित मुद्दों और बीमारियों, इससे संबंधित क्षेत्र के विषय में सोच सकते हैं कि विकास तो हुआ औद्योगिकरण के कारण, लेकिन समस्याएं कौन-कौन सी आईं। आप इसके ऊपर एक रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि औद्योगिकरण के कारण श्रमिकों के ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ा, और इसकी शुरुआत हम करेंगे सबसे पहले पुरुष श्रमिकों के ऊपर औद्योगिकरण का क्या प्रभाव आया, इसे समझकर। तो देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये थी कि हालांकि औद्योगिकरण के कारण नौकरियां बढ़ रही थीं, लेकिन जब गांव से कोई श्रमिक शहर आता था तो उसको सीधे कोई रोजगार नहीं देता था। नौकरियां अब भी सामाजिक संबंधों पर निर्भर किया करती थीं और यदि कोई बेरोजगार नया-नया शहर में आता था तो उसको हफ्तों इंतजार करना पड़ता था नौकरी के लिए, और जब तक उसे नौकरी नहीं मिलती थी तब तक या तो उसको पुल के नीचे या फिर रैन बसेरों में रात गुजारनी पड़ती थी। साथ ही अभी हमने पीछे देखा कि कई काम ऐसे थे जिनकी प्रकृति मौसमी थी, तो मौसम की प्रकृति के कारण भी बेरोजगारी हुआ करती थी। साथ ही इस समय काफी लंबे समय तक, कई बार तो 14 घंटे से 18 घंटे तक श्रमिकों को काम करना पड़ता था और मजदूरी उस हिसाब से उनको काफ़ी कम मिलता था। साथ ही कई स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ भी श्रमिकों के लिए पैदा हो जाती थीं। इसका एक बहुत ही गंभीर उदाहरण मैं आपको दे सकता हूँ कि 1842 ईस्वी में बर्मिंघम में श्रमिकों की औसत उम्र सिर्फ 15 साल हुआ करती थी, मैनचेस्टर में 17 साल और डर्बी में 21 साल। तो आप सोच सकते हैं कि स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के कारण श्रमिकों का औसत उम्र कितना कम होता था। अब बात करते हैं महिलाओं और बच्चों पर प्रभाव के बारे में। देखिए, महिलाओं को और बच्चों को साधारणतया सूती वस्त्र उद्योग में, फीता निर्माण उद्योग में, खनन में, बुनाई उद्योग में या फिर धातु उद्योग में काम मिलता था। लेकिन एक खास बात जो उनके लिए थी वो ये थी कि उनके काम का भी घंटा तो लंबा होता ही था, साथ ही रविवार को जब अन्य श्रमिकों को छुट्टी मिलती थी उन्हें मशीनों की सफाई के लिए फैक्ट्रीज में बुला लिया जाता था। बच्चे छोटे होते थे तो कई बार उनको बड़ी मशीनों के बीच किसी खराबी के आने की स्थिति में उनको ठीक करने के लिए अंदर भेज दिया जाता था, क्योंकि बच्चे आसानी से घूम सकते थे मशीनों के बीच। इसका नतीजा ये होता था कि कई बार उनका हाथ मशीनों में फंस जाता था और उनका हाथ कट जाता था और कई बार तो उनकी मृत्यु भी हो जाती थी। लेकिन इतने खतरनाक काम के बावजूद उनको जो भुगतान मिलता था, उनकी जो सैलरी होती थी वो काफ़ी कम होती थी। महिलाओं के लिए तो समस्या और भी बड़ी थी, क्योंकि उनको दोहरी ड्यूटी करनी पड़ती थी, एक घर का और उसके बाद फैक्ट्री में उनको काम करना पड़ता था, जो कि उनके लिए काफ़ी कष्टदायक होता था। तो दोस्तों, अब हम अपने अंतिम पड़ाव पर हैं आज की कक्षा के, तो एक गतिविधि देखते हैं। कल्पना कीजिए कि आप दिल्ली के एक व्यापारी हैं, आप मुंबई के एक सेल्समैन को पत्र लिख रहे हैं जो आपको एक नई मशीन खरीदने के लिए मनाने की कोशिश कर रहा है। इस पत्र में आप उसको यह लिख करके बताएँ कि आपने नई मशीन के बारे में क्या सुन रखा है, कि उसमें कितनी सारी दिक्कतें हैं और आप नई तकनीक में कोई भी निवेश क्यों नहीं करना चाहते। तो बच्चों, आज अध्याय चार औद्योगिकरण के युग के पहले पाठ को हमने देखा और अगले पाठ में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि भारत में औद्योगिकरण किस प्रकार हुआ। धन्यवाद।